आज जो तुम्हें एक क्वेश्चन कराने जा रहा हूं जो JEE Main 2019 9th January Shift-II में पूछा गया था। इसको पहले पढ़िए क्या लिखा हुआ है। Let f be a differentiable function R to R such that modulus fx minus fy is less than or equal to 2 mod x minus y power 3 by 2 for all x y belong to real number। ठीक है, x और y के किसी भी रियल वैल्यूज के लिए ये जो है इनइक्वालिटी सेटिस्फाई होती है। एंड if f0 बराबर 1 then 0 to 1 f square x dx is equal to, ये fx का होल स्क्वायर है। ठीक है, तो ये क्वेश्चन आया था JEE Main 2019 9 January Shift-II में। तो इस क्वेश्चन को देख करके तुम्हें क्या लगता है कैसे इसको सॉल्व करना चाहिए? हम्म, देखो, इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हमें जो है भाई इंटीग्रेशन भाई 0 से 1 एफ स्क्वायर एक्स मतलब एफ एक्स का होल स्क्वायर डी एक्स है ना, ये करना है। इसको डायरेक्टली आप इंटीग्रेट नहीं कर सकते। एफ एक्स के बारे में जब तक आपको पता नहीं चलेगा तब तक आप इसको सॉल्व नहीं कर पाओगे। तो इसको सॉल्व करने के लिए हमें एफ एक्स को निकालना पड़ेगा कि आखिर वो एफ एक्स है कौन सा फंक्शन, कौन सा फंक्शन है एफ एक्स जो इसको सेटिस्फाई कर रहा हो। तो चलो अब इसको सॉल्व करते हैं, समझते हैं कि क्या लिखा हुआ है, इसका मतलब क्या निकलता है, थोड़ा सा इसको देख लिया जाए। F x minus f y का होल मॉड लेस देन ये दिया हुआ है, ठीक है, लेस देन और इक्वल टू ये। हम्म? अच्छा, तुमने ये पढ़ा होगा लिमिट एक्स टेंडिंग टू, जैसे लिमिट एक्स या ये एक्सप्रेशन याद करो पहले, f x minus f y upon x minus y, इसको तुमने पढ़ा हुआ है, और limit x tending to y लिखा हुआ हो। अगर ऐसा लिखा हुआ है तो एक्स बराबर अगर वाई प्लस एच रख दोगे तो ये एफ वाई प्लस एच बन जाएगा, और इधर माइनस एफ वाई और नीचे वाई प्लस एच रखोगे तो नीचे एच बन जाएगा। अच्छा, अब समझने की कोशिश करो ये क्या लिखा हुआ है। तुम इसको समझ लो या इसको समझ लो, दोनों बात एक ही है। ये वास्तव में डेरिवेटिव वाला फार्मूला नहीं, एफ डैश एक्स वाला। तुमने एक फार्मूला पढ़ रखा है, याद करो डिफरेंशिएशन में, limit x limit h tending to zero, limit h tending to zero f of x plus h minus of f x divide by h, ये एक फार्मूला पढ़ रखा है, इसको हम लोग एफ डैश एक्स बोलते हैं। ये एफ डैश एक्स का फार्मूला है इनफैक्ट, ठीक है। अगर कोई फंक्शन जो है, ए, मतलब किसी फंक्शन के लिए अगर ऐसे लिखा जाए एफ डैश मतलब limit h tending to zero f x plus h minus f x upon h, limit h tending to zero, तो ये वास्तव में वाई का एक थोड़ा सा छोटा सा डिफरेंस है। मतलब कि अगर कोई फंक्शन ये ऐसे जा रहा है, यहाँ पर मान लीजिए x है, तो यहाँ पर क्या होगा, ये वाला जो पॉइंट होगा ये x plus H होगा, तो ये डिस्टेंस जो है ना, ये देख रहे हो, ये क्या होता है, ये f x plus h minus of f x होता है, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक के पूरे डिस्टेंस में से आपने ये डिस्टेंस घटा दिया तो ये वाला डिस्टेंस मिल जाएगा, और ये क्या है, h है, ठीक है।
तो दिस अपॉन दिस ये tan थीटा होता है और ये वास्तव में एफ डैश, मतलब ये स्लोप है वास्तव में, ठीक है, ये स्लोप का फार्मूला है, एफ डैश एक्स है ये, ठीक है। तो ये कुछ उसी डायरेक्शन में जा रहा है, ये देख रहे हो ना, तो हम लोग इसी से फायदा लेने की कोशिश करेंगे, ठीक है। इसको पहले मैं हटा दूं, हम्म, तो हम लोग उसी का फायदा लेंगे यहां पर। देखो अब ये f x minus f y का होल मॉड लेस देन और equal to mod x minus y, इन दोनों को देख के समझ में आ रहा है, इन्हीं दोनों से लिंक बैठ रहा है कि आखिर ये है क्या। तो हम लोग यहां पर एक काम कर सकते हैं, हम लोग यहां पर mod f x minus f y और लेस देन और equal to two mod x minus y लिख सकते हैं, ठीक है, और ये पावर वन बाई टू और नीचे मॉड के अंदर एक्स माइनस वाई, ऐसा लिख सकती नहीं। देखो ध्यान से भाई, ये जो लिखा हुआ है ना मॉड एक्स माइनस वाई की पावर थ्री बाई टू, इसको लिख सकते हैं मॉड एक्स माइनस वाई की power one into mod x minus y की पावर वन बाई टू, ठीक है। तो उधर से इसको ये वाला जो टर्म है उसको इधर ले आ रहे हैं, ठीक है, और ये बन जाएगा मॉडलस के अंदर f x minus f y और नीचे x minus y less than और equal to two mod x minus y की पावर वन बाई टू, ठीक है, ऐसा कर लिया। और फिर अब यहां पर हम ये कह सकते हैं कि x बराबर रख दें हम x प्लस एच, तो यहां पर भी x प्लस एच रखना पड़ेगा और यहां पे भी x प्लस एच रखना पड़ेगा, ठीक है। और x comma y belong to any real number दिया हुआ है क्वेश्चन में यार, तो x बराबर कुछ भी रखो, x प्लस एच ही रख दो, चलो ठीक है। और y की जगह y को हम रिप्लेस कर देंगे x से, तो यहां पर और यहां पर तुम x रख दोगे, ठीक है। तो जो काम तुम यहां करने वाले हो वही काम तुम यहां करने वाले हो, ठीक है। तो जहां जहां x था वहां वहां पे x प्लस एच रख देना है और जहां जहां पर y था वहां वहां पर x रख देना है। इससे हमें फायदा क्या मिलेगा, इससे हमें फायदा ये मिलेगा कि ये जो है ना, ये एफ एक्स प्लस एच बन गया, जो कि हमारा बहुत वेल नोन फार्मूला है, मतलब f x plus h minus f x upon h बन जाएगा। ये हमारा बहुत वेल नोन एक्सप्रेशन है डिफ्रेंसिएशन में, ठीक है। जब डिफ्रेंशिएबिलिटी हम लोग पढ़ते हैं ना, फर्स्ट प्रिंसिपल से कैसे हम लोग चेक करते हैं डिफ्रेंशिएबिलिटी, तो वहाँ पर ये formula R H D, L H D है, और डिफ्रेंसिएशन का जो फार्मूला होता है बेसिकली वो फर्स्ट प्रिंसिपल फार्मूला भी कहते हैं इसे डिफ्रेंसिएशन के लिए, ठीक है। तो ये f x plus h minus f x upon h, ये जो फेमस एक्सप्रेशन है हम वहां पर पहुंच गए। एक्स प्लस एच रखा यहाँ पर, एक्स प्लस एच में से एक्स घटा, वाई जगह हम एक्स रिप्लेस कर रहे हैं। और ऐसा करने के बाद लेफ्ट ये जो राइट साइड में क्या आएगा, x plus h minus x power one by two, ठीक है। बस इसके बाद अब तुम्हें एकदम क्लियर होने लगेगा। और यहाँ पर जरूरी नहीं कि एच जीरो के पास जाए, अभी तो हम बस ऐसे ही रखते चले जाना, देखते हैं क्या होता है। पहले थोड़ा जान पहचान हो जाए इससे, मतलब जान पहचान वाला एक्सप्रेशन बन जाए थोड़ा, ये हो जाएगा टू मॉड एच की पावर वन बाई टू, ठीक है। देखो बच्चों अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर एच पर एक रूल लगाएंगे कि एच बहुत छोटा, अगर limit h tending to zero हो जाए तो ये एफ डैश एक्स बन जाता है, है ना। तो यहाँ पर हम लोग करेंगे limit h tending to zero, ठीक है, और ये पूरा लिख देंगे वैसे ही, एच की वैल्यू बहुत कम है तो ठीक है, ये एफ डैश एक्स बनता है। देखते हैं क्या फायदा होता है इसका, ठीक है। Limit h tending to zero और टू मॉड एच की पावर वन बाई टू, ठीक है। ऐसा करने के बाद इधर वाला तो बन गया एफ डैश एक्स, ध्यान दो, ठीक है, और भाई इंफॉर्मेशन है, अंदर चला गया मॉड के, ठीक है। एच बहुत छोटा है तो ये जो है f x plus h minus f x upon h जो है ये क्या बन जाएगा, एफ डैश एक्स बन जाएगा। और ये हम लोग हम लोगों ने डिफरेंशिएबिलिटी डिफरेंशिएशन में ऐसा पढ़ रखा है ना, तो एफ डैश एक्स का होल मॉड आ गया, ठीक है, इधर लेफ्ट साइड में, ठीक है, ये एफ डैश एक्स बन गया, और इधर बन गया less than or equal to zero, क्योंकि एच की वैल्यू अगर जीरो के पास जा रही है, ठीक है, तो मॉड एच की वैल्यू जीरो के पास जाएगी तो mod h power one by two कितना हो जाएगा, जीरो। तो मॉडुलस के अंदर f dash x less than or equal to zero, और ऐसा रिजल्ट मिलने के बाद आप लोगों को याद होगा कि mod x less than or equal to zero जब होता है तो एक्स बराबर जीरो ही पॉसिबल है। ये रूल याद है मॉडुलस फंक्शन में मैंने आप लोगों को पढ़ा रखा है फंक्शन में कि अगर कोई mod less than or equal to zero लिखा है तो लेस देन जीरो तो होना नहीं है, इक्वल टू जीरो हो सकता है और एक्स बराबर जीरो ही पॉसिबल है। तो कभी भी मॉड के अंदर कोई चीज लिखा हो और लिखा हो less than or equal to zero, ठीक है, तो आप अंदर वाले क्वांटिटी को, मॉड के अंदर वाले क्वांटिटी को सिर्फ जीरो करिएगा, जीरो के अलावा कुछ भी और ले लोगे ये गलत हो जाएगा। कम से कम जीरो पर इक्वल तो हो जा रहा है, लेस तो होने से रहा, मॉड एक्स कभी जीरो से कम तो हो ही नहीं सकता। तो mod x less than or equal to zero में सिर्फ एक्स बराबर जीरो होता है, ठीक है रूल। तो यहाँ पर मॉडुलस के अंदर एफ डैश एक्स आ गया, less than or equal to zero लिखा हुआ है, तो इसका मतलब एफ डैश बराबर जीरो इज पॉसिबल ओनली, ठीक है, इज पॉसिबल ओनली। तो ये कंफर्म हो गया कि एफ डैश एक्स जो है वो जीरो होगा। और एफ डैश एक्स जब जीरो होता है तो इसका मतलब क्या हुआ, स्लोप हमेशा जीरो बना हुआ है, तो मतलब कोई कांस्टेंट फंक्शन है, ठीक है, मतलब हॉरिजॉन्टल लाइन है, ठीक है। तो एफ डैश एक्स बराबर जीरो से पता चला कि जो फंक्शन एफ एक्स है वो एक कांस्टेंट फंक्शन है, क्योंकि कांस्टेंट फंक्शन जो होता है उसी का स्लोप जीरो होता है, ठीक है। तो एफ एक्स एक डिफरेंशिएबल फंक्शन है और एफ डैश एक्स बराबर जीरो आ रहा है, f x must be a constant function, और एफ जीरो बराबर वन दे रखा है, एफ जीरो बराबर वन दे रखा है, मतलब जीरो कॉमा वन से जो है पास हो रहा है ये फंक्शन एफ एक्स, ठीक है। एफ जीरो बराबर वन दिया हुआ और ये कांस्टेंट फंक्शन है, ठीक है, तो इसका मतलब ये हुआ कि एफ वन बराबर भी वन होगा, एफ टू बराबर भी वन होगा, एफ थ्री बराबर भी वन होगा, एफ फोर बराबर भी वन होगा। इसका मतलब क्या हुआ कि एफ एक्स हमेशा वन के ही तो बराबर है।
इससे ये रिजल्ट मिला कि नहीं? क्यों? क्योंकि एफ जीरो बराबर वन दे रखा है, एफ जीरो बराबर जब वन दे, भाई पक्की बात है एफ डैश एक्स बराबर जीरो, तो इसका मतलब ये हुआ एफ एक्स एक कांस्टेंट फंक्शन है, और जब function f x constant function है और एफ जीरो बराबर वन दिया हुआ है, और जब एफ जीरो बराबर वन दिया ही हुआ है तो यार हर जगह ये वन ही के बराबर होगा, तो जाहिर सी बात है एफ एक्स बराबर one only, this is possible, ठीक है। तो एफ एक्स बराबर वन हो गया कंफर्म, और यहां पर क्या करेंगे, इससे हमने रिजल्ट क्या निकाला, f x f dash x जो बराबर जीरो ओनली, ठीक है, या मतलब एफ एक्स एक कांस्टेंट फंक्शन है, ठीक है, एफ एक्स बराबर के इसी इसी टाइप में कोई फंक्शन होगा, और चूंकि एफ जीरो बराबर वन दे रखा है, एफ जीरो बराबर वन दे रखा है, तो इसका मतलब ये हुआ कि इसका जो ग्राफ है वो इस टाइप से जाएगा, ठीक है, एफ जीरो बराबर वन दे रखा है, तो इसका मतलब ये हुआ कि एफ एक्स बराबर वन ऑलवेज, ठीक है, तो इससे कंफर्म हो गया, ठीक है। इससे क्यों हम यहाँ पे लिख सकते हैं कि एफ एक्स बराबर वन ओनली पॉसिबल, ठीक है, यही हो सकता है, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ कि एफ एक्स की वैल्यू हमेशा वन के बराबर है, और जीरो से वन एफ एक्स का होल स्क्वायर डी एक्स ये पूछा गया है आपसे, तो जीरो से वन, वन डी एक्स हो जाएगा, और इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी वन एक्स, और फ्रॉम जीरो से वन बराबर one minus zero that is equal to one. तो इसका जो आंसर है वो वन के बराबर होगा, ठीक है। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि ये जो फंक्शन एफ एक्स है वो एक कांस्टेंट फंक्शन है। समझ में आ रही बात? आप इस क्वेश्चन को ऐसे भी कर सकते थे, सीधा सीधा x बराबर y प्लस एच रख देते हैं। यहाँ पे अगर f, भाई अगर यहाँ पर आप ऐसा कर देते हैं, भाई मॉडुलस के अंदर एफ एक्स माइनस वाई लिखा हुआ है, लेस देन और equal to two mod x minus y mod power three by two लिखा हुआ है, तुम जहां पे x दिख रहा है तुम वहां पर y प्लस एच रख देते और कुछ ना करते, तो ये क्या बन जाता पता है, f y plus h, f y plus h minus of f y less than और इक्वल टू टू, जो y प्लस एच रखते हैं ये बनता, ठीक है। और इसके बाद तुम वो काम कर लेते, f y plus h, f y plus h minus f y divide by h whole mod less than two mod h की पावर वन बाई टू, और फिर तुम यहां पर लिमिट लगाते limit h tending to zero और limit h tending to zero, तो क्या आता जरा देखो ध्यान से, यहां पर आता एफ डैश वाई और इधर आता कितना जीरो, तो इसका मतलब ये क्या हुआ, एफ डैश एफ डैश वाई बराबर क्या, एफ डैश वाई बराबर जीरो ओनली, ठीक है। और एफ डैश वाई बराबर जीरो ओनली का मतलब ये हुआ कि एफ डैश एक्स बराबर जीरो ओनली, यही तो मतलब निकला भाई। कोई फंक्शन है उसमें उसमें एफ डैश वाई जो है वो जीरो है, तो जाहिर सी बात है f y f dash z भी जीरो होगा, एफ डैश एक्स भी जीरो होगा। तो एक्स में एफ डैश एक्स लिखना ज़्यादा फेमस होता है, ज़्यादा तुम लोग देखते हो, इसलिए एक्स के फॉर्म में हम लोग लिखते हैं, लिखने की कोशिश करते हैं। बस ये भी वही चीज़ है जो ये है, ठीक है। तो एफ डैश वाई बराबर जीरो है, एफ डैश एक्स बराबर जीरो है, तो एफ डैश एक्स बराबर जीरो सिर्फ तभी पॉसिबल है जब एफ एक्स एक कांस्टेंट फंक्शन के बराबर हो। मतलब ये हुआ कि एफ जीरो बराबर भी के होगा, एफ वन बराबर भी के होगा, एफ टू बराबर भी के होगा, ये सब के के बराबर होंगे, ठीक है। और अगर मान लीजिए जैसे इस क्वेश्चन में एफ जीरो बराबर वन दिया हुआ है तो पक्की बात है के की वैल्यू वन के बराबर हो जाएगी, और जाहिर सी बात है एफ एक्स बराबर वन ही एक फंक्शन है हॉरिजॉन्टल लाइन जिसके लिए ये क्वेश्चन बना हुआ है, ठीक है। तो इसका जो आंसर है वो वन हो जाएगा, ठीक है। समझ में आ रही बात बच्चों, क्योंकि ये वन के बराबर है और जीरो से वन में वन को इंटीग्रेट करोगे तो वन आएगा। तो ये क्वेश्चन बेसिकली ये जो फर्स्ट प्रिंसिपल से आप लोग डिफ्रेंशिएट करते हो ना, उसी पर बेस्ड था। एफ डैश एक्स बराबर limit h tending to zero f x plus h minus f x upon h, ठीक है। एकदम बेसिक जो आप लोग पढ़ते हो डिफ्रेंसिएशन के स्टार्टिंग में, डिफ्रेंशिएबिलिटी वाला पार्ट उसमें। तो चलो बच्चों आज के लिए सिर्फ इतना ही। आज ये हमने क्वेश्चन सॉल्व किया डिफ्रेंसिएशन के फर्स्ट प्रिंसिपल फार्मूले पर बेस्ड। अब इसके बाद हम एक और क्वेश्चन लेके मिलेंगे फिर से दोबारा, ठीक है। Bye bye.